हाई एन वेलकम टू कोडिंग सेंस आज हम बात करेंगे कंट्रोल वर्सेज अन कंट्रोल या फिर स्टेट फुल वर्सेज स्टेटलेस जिसको हम प्रिजेंटेंशनल भी बोलते हैं या स्मार्ट वर्सेज डंप कॉंपनेंट यह इतने सारे रियक्ट के ओफिशियल टर्म से ज कंट्रोल विक्रोंपनेंट ग्रिए जैसे पिछले विडियो में उपनी पीपनी फिप्ल फॉर्म का टेटल वर्सेज ब्ल्लू है simple html नहीं है html form नहीं है जिसको real DOM इसको मतलब control करेगा इसको कौन control करेगा जैसा state में set करेंगे हम right वैसा आपने को यहाँ value set होगे वैसा data दिखेगा यानि कि इसको control react करेगा दुसरा यहाँ पर change name change handler है जब आप यह call करेंगे on change करेंगे तो यह call होगी और जब यह call होगी तो फिर आप क्या करोगे state को set करोगे यहाँ पर है ना तो जब state को set करोगे तो क्या होगा value change होगी और value change होगी तो basically क्या हमें यहाँ पर data दिखेगा right जो input में हम type कर रहे हैं तो basically अभी कैसा है आपका input complete track में है किसका status में है ना example जैसे आप यहाँ पर कुछ लिख रहे हो तो मैं इसको inspect करता हूँ यह देखेए अगर मैं inspect करूँ यहाँ पर तो मुझे value क्या blank मिल रहे क्यों क्यों क्योंकि status मेरा क्या blank है है ना use state और क्या होगा अगर मैं इस पर कुछ type करूँ तो जैसे में row ही type करूँगा आप देखेए मेरा value भी change हो रहे है क्यों change हो रहा है अब आपको पता है क्योंकि इस पर जो लिगी है यह लगी है on change handler right on change sorry on change event attach है handler के साथ तो on change जब भी trigger होगी तो basically हमारा handler चलेगा जब भी हमारा handler चलेगा यानि कि यह चलेगी name change handler तो state को set करेगा है ना यहाँ पर state set करेगा और जब भी set username करेगा तो basically यहाँ पर अपना username update होगा और यह username हम value के साथ tie up किये हुए इसलिए आप देखते हो कि जब भी हमें आपे को change कर रहे है तो state change हो रही है और वही state हमें value से tie up है तो value में दिखती है तो इसको क्या बोलते है two way binding right और यह क्या controlled है है ना control मतला हमने जस्ट पढ़ा control components are those in which form data is handled by the component state यानि कि यहाँ component state handle कर रहे है क्योंकि हम state change करते हैं और value भी change हो रही है तो यह था क्या controlled right अब यहाँ पे controlled यह form inputs है लेकिन control components भी होता custom components जैसे कि मैं अगर बात करूँ people.js right people.js के अंदर मुझे user दिख रहे है अब user जो है अगर मैं इस पे जाता हूँ तो आप देखो कि इसका कोई state नहीं है और इसका कोई state नहीं है और यहाँ पे यह जो भी काम कर रहे है simple right जैसे कि जो भी है button click यह जो भी है अपने parent से communicate करता है यानि कि इसको control कोन कर रहे है इसका parent right इसका parent बोलता है कि तुम एक काम करो जो भी काम है करो और मुझे दे दो मैं चीज़े control करूँगा यानि कि user जो है किसके control में है यह अपने parent के control पर जिसको बोल रहे है people.js right तो people जो component है user को control कर रहे है यह user को कोई अपना state नहीं है अब इसी को आप बोल सकते हो as a presentational component मतलब बहुत सारे terms है example stateless या presentational right stateless या presentational मतलब क्या बस इसको outputting के लिए use कर रहे है जैसे user है कि आप presentational अपना component है इसमें हम कुछ भी logic या कुछ भी statement है कोई data hold नहीं कर रहे है हम इसको ऐसा output करना चाहते है right screen पर तो हमने इसको ऐसा dump पनाया ठीक है इसी को आप यह भी ब component versus dump component smart component मतलब जो state hold करते dump component मतलब basically as a आप बस view के लिए use कर रहे हो बस output करने के लिए आपको यह output करनी है और क्योंकि multiple करनी है तो आपने अलग कर दिया component को और यह कोई logic hold नहीं कर रहा है बस एक input handler है जो parents से communicate करते है तो इसको आप बोल चकते हो dump, dump मतलब ऐसा नहीं, paralysis मार द आता है यहानि parent कोन, इसका user का parent कोन है अगर मैं people में जाओ तो user यह तो आप समझे होंगे कि basically जबी भी आपका यह term सुनो stateful ठेक है यह stateless तो stateful मतलब क्या यह अपना stateful अगर मैं बात करूँ यह इसका card का right क्योंकि state रख रहा है और यहाँ पे जो भी आप user कर रहा है जैसे user पर जो भी click कर रहा है इसका data कोन hold कर रहा है कोन update कर रहा है verify यहाँ पे people कर रहा है verify handler के through तो यहाँ पे people इसको control कर रहा है तुम बस वही करो जो मैं कह रहा हूँ और बाकी चीज़े मैं करने वाला हूँ ठीक है तो आप I hope आप समझे होंगे basically कि यह dump component है यह stateless component है यह अपन आप state कहीं पर maintain करते हो कहीं पर maintain नहीं करते हो right जैसे कि user में maintain नहीं कर रहे है क्योंकि dumb component है यह फिर यह just presentational component है है और mostly इस पर limited control रहती है ऐसा भी आप बोल सकते हो है अगर uncontrolled है तो यह uncontrolled नहीं controlled है इस पर complete control है है आप example मैं blue form का तो जैसे मैंने pure form.js में क्या किया value अगर नह change तो कर पा रहा हूँ मैं इसको use करके इससे जो type कर रहा हूँ data ले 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 रहा हूँ लेकिन अब input को clear कैसे करूँगा है ना क्योंकि इस पर तो किसी control नहीं है react का control नहीं react बोलता है यह तो normal dom में भी काम करता है real dom में भी right यह तो normal HTML का part है कि आप listen करोगे और change handler run होगा और data मिलेगा react इससे थोड़ी मतलब कि इसको control कर पा रहे जब तक आप value ना state ना bind करो react बोलता है कि मेरा command मेरे state पे है तुम बस कैसे भी state connect कर दो मैं इसको control कर लोगा अगर नहीं करते तो क्या limited control रहे था form के उपर right limited control मतलब क्या सिर्फ handler यूज़ कर रहे हो और इसका data listen कर रहे तो I hope आप समझ गया होंगे basically जो basic term use होता है सिर्फ इतना ही है कभी भी control statement control जो भी control component होता है state maintain नहीं करता है इससे हमने अभी देखा राइट सारे एक ही term है अगर मैं बात कूई people.js के अंदर जो user है यह अपना state maintain नहीं करता है state maintain कोन कर रहे है यह people ठीक है state यह maintain नहीं करता ह यह basically control component है ठीक है तो आप इसको आप प्रॉप्स बेजते हो और प्रॉप्स से यह सारा चीज access करता है इसका कोई state नहीं है राइट यह सब प्रॉप्स बेज रहे है हम बिसके लिए ना जिसको destructuring करके हम निकाल रहे data यहाँ पर यहाँ पर है ना यह properties तो है राइट इसका क परेंट कर रहा है यूजर को राइट जो यूजर इसको गाइट को न कर रहा है परेंट जो की है यहाँ पर people है ना so I hope आपको इस समझ में आओगा मिलते के लिए वीडियो में thank you so much